बहुपदों के उदाहरण। अब तक हमने बहुपदों के अर्थ और उनके प्रकारों के बारे में जाना। कुछ उदाहरणों से अब हम बहुपदों को और अच्छे से जानेंगे। उदाहरण एक, मोहन, रोहित और पंकज अच्छे मित्र हैं। तीनों एक ही कक्षा के छात्र हैं। वे सभी अपने लिए कलमें लेने के लिए गए। सबने अपने लिए अलग-अलग रंग की कलम ली। मोहन ने अपने लिए दो लाल, तीन नीली और चार हरे रंग की कलम ली। रोहित ने सिर्फ दो नीली रंग की और पंकज ने अपने लिए तीन लाल, पांच नीले, दो हरे और सात काले रंग की कलम ली। क्या आप दी गई जानकारी को एक पद, द्विपद, त्रिपद और बहुपदीय में वर्गीकृत कर सकते हैं? यहाँ हम लाल को ए से, नीले को बी से, हरे को सी से और काले को डी से दर्शाते हैं। लाल बराबर ए, नीला बराबर बी, हरा बराबर सी, काला बराबर डी। आइए अब तीनों दोस्तों की कुल कलमों को पदों के रूप में दर्शाएं। मोहन दो ए जमा तीन बी जमा चार सी, रोहित दो बी, पंकज तीन ए जमा पांच बी जमा दो सी जमा सात डी। मोहन के पास कुल तीन प्रकार की कलमें हैं। जैसा कि हम जानते हैं, वह व्यंजक जिसमें तीन पद हों त्रिपद यानी ट्राइनोमियल कहलाता है। अतः दो ए जमा तीन बी जमा चार सी त्रिपद यानी ट्राइनोमियल होगा। इसी प्रकार रोहित के पास एक प्रकार की कलम है, अतः दो बी एक पद यानी मोनोमियल होगा। अब यदि पंकज की कलमों को देखा जाए तो ये चार प्रकार की हैं, अतः तीन ए जमा पांच बी जमा दो सी जमा सात डी चार पदीय बहुपद होगा।
उदाहरण दो, निम्नलिखित को एक पद, द्विपद और त्रिपद में वर्गीकृत कीजिए। पाँच पी की घात दो क्यू आर जमा तीन पी क्यू घटा सात पी क्यू आर की घात दो, दो एम एन की घात तीन घटा पाँच ए की घात दो बी, ग्यारह टी यू की घात दो वी। दिए गए व्यंजक में तीन प्रकार के पद हैं, जिसमें पहला पद पाँच पी की घात दो क्यू आर, दूसरा पद तीन पी क्यू व तीसरा पद घटा सात पी क्यू आर की घात दो है। अतः यह त्रिपद होगा। दिए गए व्यंजक में दो प्रकार के पद हैं, जिसमें पहला पद दो एम एन की घात तीन व दूसरा पद घटा पाँच ए की घात दो बी है। अतः यह द्विपद होगा। दिए गए व्यंजक में एक ही पद है जो ग्यारह टी यू की घात दो वी है। अतः यह एक पद होगा। तो आज हमने देखा बहुपदों के उदाहरण। अब अगली वीडियो में हम इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं के बारे में जानेंगे। धन्यवाद।